मैं अभी Karnataka में नौ दिन नौ दिन परिचय बांट के और लोगों से मुलाकात करके आया। गया तो यहाँ से 25 तारीख 25 मार्च की रात में गया था एक ट्रेन से और 27 तारीख की सुबह पहुँचा। रास्ते में दो अच्छी बातें हुई। एक बात तो ये कि मैंने 32 घंटे का फास्ट रखा और वजह ये थी कि Rahul Gandhi के सवाल पर जो एक Surat की कचहरी ने फैसला दिया, दो साल की सज़ा दी, वो मुझे ठीक नहीं लगा। और दूसरा मसला उससे भी गंभीर ये था कि पार्लियामेंट में उनके ऊपर लांछन लगाए गए मंत्रियों के द्वारा, उनकी इंग्लैंड की स्पीच को लेके बिल्कुल झूठे फरेब वाले लांछन और उनको सफाई का मौका नहीं दिया गया। ये दो बातें मेरे दिमाग में थी तो मुझे फास्ट रखने से सुकून मिला। अच्छा ये हुआ कि गाड़ी में एक लेडी जा रही थी, अपढ़ लड़की थी, लेडी थी, रहने वाली Godhra की थी, काम करती किसी के घर में उधर Ernakulam में, केरला में, और उसकी सरलता देख के मुझे एहसास हुआ कि असली हिंदुस्तान तो ये है, बिल्कुल निष्कपट, जिसके घर में रहती है उसके घर में पूजा भी करती है, अपना नमाज भी पढ़ती है। यह है असली हिंदुस्तान। जब मैं वहाँ उतरा तो फिर वहाँ पे एक कहीं मैं ठहरा एक गेस्ट हाउस में, और छः जगह मैंने लेक्चर दिए। यूनिवर्सिटी में लेक्चर दिया मैंने फ्यूज़न के ऊपर, कॉलेजेस में लेक्चर दिए साइंस एंड फ्रीडम पे, कहीं आज़ादी पर, कहीं लॉज ऑफ मोशन पे, और हर जगह बड़ा सुकून मिला। सौ सौ से लेके डेढ़ सौ तक उसमें स्टूडेंट्स और टीचर्स होते थे और सबको, सबने मुझे आत्मा से मोहब्बत दी। एक आस्पेक्ट तो मेरे जाने का ये था। दूसरा, मैं जब बस्तियों में मैंने पर्चे बांटे तो बस्तियों में मैंने साढ़े चार हज़ार पर्चे बांटे, ढाई हज़ार कन्नड़ भाषा में और दो हज़ार अंग्रेजी में। आम लोगों में पर्चे बांटे, बस वाले ड्राइवर थे, ऑटो ड्राइवर थे, रेड़ी चलाने वाले लोग थे, स्टूडेंट्स थे, सबने आत्मा से मोहब्बत दी। कई लोगों ने आके पर्चे के बारे में कहा कि आप इस गर्मी में कर रहे हो और ये तो आप देश का काम कर रहे हो। मैंने कहा कि इन अपढ़ लोगों को भी इतना होश है कि मैं काम सही कर रहा हूँ। कट्टरपंथियों का भी एक का फ़ोन मेरे पास आ गया, कहने लगे कि आप इसमें पर्चे में आपने 40% कमीशन की सरकार का क्या सबूत है आपके पास, आप सरकार को बदनाम कर रहे हो, आपको पुलिस स्टेशन आना पड़ेगा। मैंने कहा पूरा वाक्य तो पढ़ लो, ये लिखा है कि कॉन्ट्रैक्टर एसोसिएशन चिल्ला रही है कि हमारे लिए इस 40% कमीशन की सरकार से बचाओ। वो अखबारों में खबर छपी है, अब अखबार पढ़ो। फिर वो लेकिन माने नहीं, वो अपनी बात पर टिके रहे। बाद में उन्होंने फ़ोन हैंग अप कर दिया। मुझे एहसास हुआ कि इस समाज में लोगों की जुबान बंद करने की मुहिम चलाई जा रही है। कोई बोल ना सके, ना पार्लियामेंट में बोल सके, ना सड़क में बोल सके। ये एक एहसास में मेरे अंदर मजबूत हुआ। मैं सोचने लगा कि इस हालात में मुझे पर्चे बांटना लाजमी है। अगले दिन मैंने और शिद्दत से पर्चे बांटे, लोगों से बातचीत की और लोगों की ज़्यादा मोहब्बत मुझे मिली। सुपारी मार्केट में गया तो लोगों ने दिल उड़ दिया। एक मस्जिद के सामने से गुजरा, कुछ लोगों को पर्चे दे के चला गया आगे तो एक बुज़ुर्ग पीछे से आए, बोले, दस पर्चे और दे दीजिए। उनकी आँखों की मोहब्बत देख के मैं हिल गया। इस तरीके से हर जगह, हर कम्युनिटी के लोगों ने मोहब्बत दी, औरतों ने मोहब्बत दी। स्टूडेंट्स ने अपनापन का, कई जर्नलिज्म पढ़ने वाली लड़कियों ने कहा, आपने बहुत सही बात लिखी इसमें, इसी की ज़रूरत है, नफरत मिटाने की ज़रूरत है और देश को आगे ले जाने की ज़रूरत है। मेरे पर्चे का अनुमान ही ये था कि आप इंसान बन के वोट करो, हिंदू मुसलमान बन के नहीं, ताकि ये जो हुकूमत कॉरपोरेट की तरफ़ देखती है, जनता की तरफ़ देखने लग जाए, जो पोलराइजेशन करती है, उसकी जगह सबको साथ लेके चलने वाली बने। ये मेरी बात थी। आरएसएस के प्रचारक भी मिले मुझे उडुपी के। तो उनको भी कहना पड़ा कि हाँ भाई, हम अलग अलग नाव में हैं, लेकिन भाई दिशा एक होनी चाहिए। मैंने कहा कि आपने बहुत सही बात की, हमारा काम है, बल्कि सारे धरती पे जो मज़हब आए, जितनी राजनीतिक विचारधाराएँ आई, सब इसी के लिए आई कि हम इंसान बन के सब काम करें, भेदभाव न बरतें। खैर, ये हमारा एक दूसरा हिस्सा था। तीसरा हिस्सा ये था कि मुझे कुछ कार्यकर्ताओं से मिलना था जो सामाजिक काम में लगे हैं। उडुपी में हमारी मीटिंग 40 कार्यकर्ताओं में हुई, उसमें कांग्रेस के लोग भी थे, मार्क्सिस्ट लोग भी थे, दलित समाज के लोग थे, एक्टिविस्ट थे और हिंदू मुसलमान एक्टिविस्ट तो थे ही। उनमें हमारा ढाई घंटे का जो चर्चा हुई, मैं एक घंटे तो बोला, बाकी जो बहस हुई आज के हालात पे, वो मुझे बड़ा सुकून मिला। मैंने मशवरा दिया कि आप यहाँ पर 500 बच्चों का एक वर्कशॉप करें, गणित पे करें चाहे इतिहास पे करें, और मैं आने को तैयार हूँ, मैं एक हफ्ते के लिए फिर आ जाऊँगा, ताकि लोगों के अंदर असली समझ, दिल की दोस्ती पैदा हो। और लोगों को बात पसंद आई। फिर मैं जब बेंगलोर गया तो बेंगलोर में भी यही सूरत पैदा हुई। मैंने वहाँ पर सेंट जोसेफ यूनिवर्सिटी में नॉन वायलेंस पे एक भाषण दिया। डेढ़ सौ बच्चे थे, एक सौ बीस बच्चे थे और टीचर्स थे। बड़ा अपनापन लोगों ने दिया। मैंने यही रखा कि ये ज़माना बम का है, बमों का है, एटम बमों का है, इसमें आपके तमंचे काम नहीं करेंगे। हुकूमत बहुत ताकतवर है, उससे अगर जुल्म से लड़ना है तो आपके लिए नॉन वायलेंस से ही लड़ना है, वही एक ताकत है। और वो ताकत अल्लाह ताला ने, भगवान ने सब में दी है। हमारे अंदर जो सच्चाई की ताकत, वही अहिंसा की ताकत है, उसी से लड़ना है, बगैर बैर भावना रखे मुद्दों को पकड़ो, आपस में मत लड़ो। ये बात लोगों को समझ में आई। और वहाँ पर एक लॉ फोरम में मेरा लेक्चर हुआ, एक वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन पे काम करने वाला ग्रुप है, कब्बन पार्क में वहाँ बैठक हुई, उससे मुझे बड़ा सुकून मिला। इसके अलावा कुछ भूतपूर्व सांसदों से मेरी बातचीत हुई, कुछ वहाँ पे बेंगलोर में अलग अलग प्रोफेशंस में काम करने वाले जर्नलिस्ट हैं और दूसरे लोग हैं, उनसे बातचीत हुई और मुझे बड़ा सुकून मिला कि लोगों ने मेरी बात को समझा और उसी ख्यालात के वो लोग भी हैं ताकि मुल्क में ऐसी राजनीति आए जो सबको साथ लेके चले, वो ध्रुवीकरण ना करे, व्यापारियों के साथ साथ आवाम को देखे, छोटे कारोबारियों को देखे। इन बातों से मुझे बड़ा सुकून मिला और मैं ये सोच लेके आया कि मुमकिन है कि आने वाली सरकार का चरित्र बदलेगा Karnataka में। बहुत बहुत शुक्रिया।